Hello friends, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं संध्या राजपूत, हिंदी प्रवक्ता, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE, Panari, Lalitpur. दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक की चर्चा करने जा रहे हैं वो बीए प्रथम वर्ष के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी है। तो कहानी क्रीट नामक पुस्तक का तीसरा अध्याय कफन नामक कहानी जो प्रेमचंद द्वारा रचित है उसकी हम चर्चा करेंगे। तो हम जानते हैं कफानी, कफन नामक कहानी में किस बारे में चर्चा की गई है और यह इसका कथासार कैसा है। तो प्रेमचंद्र हिंदी कथा साहित्य में यथार्थवाद के उन्नायक माने जाते हैं और यह कहानी कफन प्रेमचंद द्वारा लिखित है। प्रेमचंद की अंतिम कहानी यही कफन है। प्रारंभिक गांधीवादी हृदय परिवर्तन की थ्योरी से किनारा करते हुए प्रेमचंद इस कहानी में हृदय विदीर्ण करने वाले यथार्थ को प्रस्तुत करते हैं। उनके उपन्यास गोदान का अंत भी ऐसी ही भावभूति पर है। तो फ्रेंड्स, यहाँ क्या होता है, घीसू और माधव पिता और पुत्र हैं जो कामचोरी और आलसी स्वभाव के लिए पूरे गांव में बदनाम हैं। दोनों आकाशव्रती चोरी और दूसरों के दया भाव पर अपना जीवन बिताते हैं। एक वर्ष पूर्व माधव का विवाह बुधिया से हुआ है। बुधिया रात के समय प्रसव वेदना, प्रसव पीड़ा से तड़प रही है। घीसू और माधव झोपड़ी के बाहर आलू भूंज कर खा रहे हैं। बुधिया की कराहें, बुधिया का दुख, बुधिया के कष्ट के बारे में दोनों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। वह वहां तड़पती है, लेकिन वो दोनों में से कोई भी उसको देखने नहीं आता। तो इस कहानी को शुरुआत से तो क्या होता, झोपड़े के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाप बैठे हुए हैं और अंदर बेटे की जो जवान बीवी बुधिया प्रसव वेदना को पछाड़ खा रही थी। रह रहकर उसके मुंह से ऐसे दिल दहला देने वाली आवाजें निकल रही थीं कि दोनों कलेजा थाम लेते थे। जाड़ों की रातें थीं, प्रकृति सन्नाटे में डूबी थी, सारा गांव अंधकार में लय हो गया था। घीसू ने कहा, मालूम होता है बचेगी नहीं, सारा दिन दौड़ते हो गया, जा देख कर तो आ। तो माधव चढ़कर बोला, मरना ही है तो जल्दी मर क्यों नहीं जाती, देख कर क्या करूंगा। पिता बोलता है, तू बड़ा बेदर्द है बे, साल भर जिसके साथ सुख चैन से रहा उसी के साथ इतनी बेवफाई।
और वो कहता है तो मुझसे तो उसका तड़पना नहीं देखा जाता और उसका हाथ पैर पटकना भी इस प्रकार से मैं नहीं देख सकता। दोस्तों, और एक बात और बता दूँ, घीसू एक दिन काम करता तो दो दिन आराम। माधव इतना कामचोर था कि आधे घंटे काम करता तो घंटे भर चिलम पीता, इसलिए उन्हें कोई मजदूरी नहीं मिलती थी। घर में मुट्ठी भर भी अनाज मौजूद हो तो उनके लिए काम करने की कसम थी। जब दो चार फांके हो जाते तो घीसू पेड़ पर चढ़कर लकड़ियाँ तोड़ लाता और माधव बाज़ार में बेच आता। और जब भी पैसे रहते दोनों इधर उधर मारे मारे फिरते। जब फांके की नौबत आ जाती तो फिर लकड़ियाँ तोड़, तोड़ते या मजदूरी तलाश करते। गाँव में काम की कमी नहीं थी, किसानों का गाँव था, मेहनती आदमी के लिए पचास काम थे। मगर इन दोनों को लोग उसी वक्त बुलाते जब दो आदमियों से एक का काम पाकर भी संतोष कर ले, लेने के सिवा और कोई चारा ना होता। अगर दोनों साधु होते तो उन्हें संतोष और धैर्य के लिए संयम और नियम की बिल्कुल ज़रूरत ना होती। यह तो इनकी प्रवृत्ति या प्रकृति ही थी। विचित्र जीवन था इनका। घर में मिट्टी के दो चार बर्तनों के सिवा कोई संपत्ति नहीं थी। फटे चीथड़ों से अपना या अपनी नग्नता को ढांके हुए जिए जाते थे। संसार की चिंताओं से मुक्त, कर्ज से कर्ज से लदे हुए, गालियाँ भी खाते, मार भी खाते, मगर कोई गम नहीं। दीन इतने की वसूली की आशा ना रहने पर भी लोग इन्हें कुछ ना कुछ कर्ज दे देते थे, मगर आलू की फ़सल में दूसरों के खेतों से मटर या आलू उखाड़ लाते और भून भान कर खा लेते। दोस्तों, क्या होता है, घीसू ने आलू निका, निकाल कर छीलते हुए कहा, जाकर देख तो आ, क्या दशा है उसकी। चुड़ैल का फिसाद होगा और क्या? यानी उसका पुत्र बोला, चुड़ैल का फिसाद होगा और क्या? यहाँ तो ओझा भी एक रुपया माँगता है। माधव को भय था कि वह कोठरी में गया तो घीसू आलुओं का बड़ा भाग साफ़ कर देगा। तो बोला, मुझे वहाँ जाते डर लगता है पिताजी, मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, तुम ही जाकर देखो। तो पिता बोलता है, अरे डर किस बात का है, मैं तो हूँ। तो पुत्र कहता है तो तुम ही जाकर देख लो ना। और कहता है, मेरी औरत जब मरी थी तो मैं तीन दिन तक उसके सिर के पास बैठा रहा था और फिर भी मुझे लजाएगी कि नहीं। और कहता है उसका पिता कि अगर मैं उसके पास जाऊँगा तो वो शर्माएगी, जिसका कभी मैंने मुँह नहीं देखा, आज उसका उघरा हुआ बदन देखूँ, उसे तन की सुध भी नहीं होगी, मुझे देख लेगी तो खुलकर हाथ पाँव भी नहीं पटक पाएगी। मैं सोचता हूँ कि कोई बाल बच्चा हो गया होगा तो सौंठ, गुड़, तेल कुछ भी नहीं है हमारे घर में।
फिर उसका पुत्र कहता है, अरे पिताजी, सब कुछ आ जाएगा, भगवान दें तो। जो लोग अभी एक पैसा नहीं दे रहे हैं, वे ही कल बुला कर देंगे। मेरे नौ लड़के हुए। पिता कहता है इसके बाद कि अरे मेरे नौ लड़के हुए, घर में कुछ भी नहीं था, मगर भगवान ने किसी तरह बेड़ा पार ही लगा दिया। तो इस प्रकार दोनों आलू निकालकर जलते जलते खाने लगे। कल से कुछ नहीं खाया, इतना सब्र नहीं था कि उन्हें ठंडा हो जाने दें। कई बार दोनों की जबानें जल गईं, छिल गए, छिल जाने पर आलू का बाहरी हिस्सा बहुत ज़्यादा गर्म ना मालूम होता, लेकिन दांतों के तले पड़ते ही अंदर का हिस्सा जबान हलक और तालू को जला देता था और उस अंगारे को मुँह में रखने में ज़्यादा खैरियत इसी में थी कि वह अंदर पहुँच जाए। वहाँ उसे ठंडा करने के लिए काफ़ी सामान थे, इसलिए दोनों जल्द जल्द जल्दी जल्दी निगल जाते थे। हालाँकि इस कोशिश में उनकी आँखों से आँसू निकल जाते। घीसू को उसी वक्त ठाकुर की बारात याद आई, जिसमें बीस साल पहले वह गया था। उस दावत में उसे जो तृप्ति मिली थी, वह उसके जीवन में एक याद रखने लायक बात थी और आज भी उसकी याद ताज़ा थी। बोला, अरे वो घीसा, घीसू जो उसका पिता है, वह बोला, वह भोज नहीं भूलता, जब से फिर उस तरह का खाना और भरपेट मिला ही नहीं। लड़की वालों ने भरपेट पूड़ियाँ खिलाई थी सबको, छोटे बड़े सबने पूड़ियाँ खाई थी और असली घी की चटनी था, रायता था, तीन तरह की सूखी सब्ज़ी थी, एक रसीली दा, एक रसीली तरकारी थी, दही चटनी मिठाई। वाह, अब क्या बताऊँ, उस भोज में क्या स्वाद मिला, जो स्वाद मिला उसका मैं वर्णन नहीं कर सकता। कोई रोक टोक नहीं थी, जो चीज़ मांगो और जितनी चाहो खाओ। लोगों ने ऐसा खाया ऐसा खाया कि किसी से पानी ना पिया गया। मगर परोसने वाले हैं कि पत्तल में गरम गरम गोल गोल सुवासित कचौड़ियाँ डालते ही जा रहे हैं, मना करते हैं कि नहीं चाहिए, पत्तल पर हाथ से रोकते हुए, लेकिन वो दिए ही जाते हैं। और जब मुँह धो लिया तो पान इलायची भी मिल गई, मगर मुझे पान लेने की कहाँ सुध थी, खड़ा ना हुआ जाता था। चटपट खाकर अपने कंबल पर लेट गया। ऐसा दिल दरिया था वह ठाकुर। उस याद को मैं कैसे भुला दूँ? इतना अच्छा खाना तो जबकि उसके बाद मुझे कभी मिला ही नहीं। माधव ने इन पदार्थों का मन ही मन मज़ा लेते हुए कहा, अब हमें कोई ऐसा भोज खिलाता ही नहीं। अब कोई खिलाएगा? वह जमाना दूसरा था। अब तो सबको किफायत सूझती है। शादी ब्याह में मत खर्च करो, क्रियाक्रम में मत खर्च करो। पूछो गरीबों का माल बटोर बटोर कर कहाँ रखोगे? बटोरने में कमी नहीं है, हाँ खर्च करने में किफायत सूझती है।
आलू खाकर दोनों ने पानी पिया और वहीं अलाव के सामने अपनी धोतियाँ ओढ़कर पाँव पेट में डाल सो गए, जैसे दो बड़े बड़े अजगर कुंडली मारकर पड़े हों और बुधिया अभी तक कराह रही है। सवेरे माधव ने कोठरी में जाकर देखा, माधव यानी पुत्र ने जब कोठरी में जाकर देखा तो उसकी स्त्री ठंडी हो गई थी। उसके मुँह पर मक्खियाँ भनक रही थीं, पथराई हुई आँखें ऊपर टंगी हुई थीं, सारी देह धूल से लथपथ हो रही थी। उसके पेट में बच्चा मर गया था। माधव भागा हुआ अपने पिता घीसू के पास आया। फिर दोनों ज़ोर ज़ोर से हाय हाय कर, करने लगे, छाती पीटने लगे। पड़ोस वालों ने यह रोना धोना सुना तो दौड़े हुए आए और पुरानी मर्यादा के अनुसार इन अभागों को समझाने लगे। मगर ज़्यादा रोने पीटने का अवसर नहीं था, कफन और लकड़ी की फ़िक्र करनी थी, पर घर में तो पैसा इस तरह गायब था जैसे चील के घोंसले में मांस। बाप बेटे रोते हुए गाँव के जमींदार के पास पहुँचते हैं। वह इन दोनों की सूरत से नफरत करते थे। कई बार इन्हें अपने हाथों पीट चुके थे जमींदार साहब। तो चोरी करने के लिए वादे पर काम पर न आने के लिए पूछा, क्या है बे घिसुआ, रोता क्यों है? यानी जमींदार कहते हैं, क्या है बे घिसुआ, रोता क्यों है? अब तो तू कहीं दिखाई भी नहीं देता। मालूम होता है कि इस गाँव में रहना नहीं चाहता। घिसू ने ज़मीन पर सिर रखकर आँखों में आँसू भरते हुए, भरे हुए कहा, सरकार, बड़ी विपत्ति में हूँ। माधव की घरवाली रात को गुजर गई, रात भर तड़पती रही सरकार। हम दोनों उसके सिरहाने बैठे रहे, दवा दारू जो कुछ हो सका सब कुछ किया, मगर हमें वो दगा दे गई। अब कोई एक रोटी देने वाला भी नहीं रहा। मालिक तबाह हो गया, घर उजड़ गया, आपका गुलाम हूँ। अब आपके सिवा कौन उसकी मिट्टी पार लगाएगा? हमारे हाथों में तो जो कुछ था वह सब दवा दारू में उठ गया। सरकार की ही दया होगी तो उसकी मिट्टी ठिकाने लग जाएगी। आपके सिवा किसके द्वार पर जाऊँ साहब? जमींदार साहब दयालु थे, मगर घीसू पर दया करने वाले कंबल पर रंग चढ़ाना था। जी में तो आया, यानी जमींदार के जी में तो आया, कह दें कि चल दूर हो यहाँ से, यूँ तो बुलाने से भी नहीं आता। आज जब गरज पड़ी तो आकर खुशामद कर रहा है, हरामखोर कहीं का बदमाश। लेकिन यह क्रोध या दंड का अवसर नहीं था। जी में कुड्डते हुए दो रुपए निकालकर फेंक दिए, मगर सातना का एक भी शब्द नहीं निकला।
उनकी तरफ़ ताका भी नहीं, जैसे सिर पर का बोझ उतार दिया हो। इस प्रकार से उन्हें दो रुपए जमींदार साहब से मिल जाते हैं। जब जमींदार साहब ने दो रुपए दिए तो गाँव के बनिए महाजनों को इनकार का साहस कैसे होता? घीसू जमींदार के पास ढिंढोरा भी पीटना खूब जानता था। किसी ने दो आने दिए, किसी ने चार आने। एक घंटे में घीसू के पास पाँच रुपए की अच्छी रकम जमा हो गई। कहीं से नाज मिल गया, कहीं से लकड़ी और दोपहर को घीसू और माधव बाज़ार से कफन लाने चले। इधर लोग बाँस काटने लगे। बाज़ार में पहुंचकर घीसू बोला, लकड़ी तो उसे जलाने भर को मिल जाएगी। क्यों माधव? ऐसा घीसू ने कहा। कहा कि लकड़ी तो उसे जलाने के लिए मिल ही जाएगी। माधव बोला हाँ लकड़ी तो बहुत है, अब कफन चाहिए। तो चलो, कोई हल्का सा कफन ले लें। हाँ हाँ क्या? लाश उठा उठते उठते रात हो गई, हो जाएगी। रात को कफन कौन देखता है? कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जीत तन ढांकने को चीथड़ा भी नहीं मिला, उसे मरने पर नया कफन? कफन लाश के साथ जल ही तो जाता है और क्या रख, रखा रहता है? यही पाँच रुपए पहले मिलते तो कुछ दवा दारू करवा लेते। तो इस प्रकार से वो बातें करते हुए कहा कि कफन का क्या होगा, कफन खरीद कर क्या करेंगे? इस प्रकार से दोनों ही बाज़ार चले जाते हैं। बाज़ार में उनके लिए गर्मा गर्म समोसे, कचौड़ियाँ और विभिन्न प्रकार के भोजन की जब सुगंध आती है तो वह वहीं पर आ, सामान लेकर खाने लगते हैं क्योंकि भूख भी कई दिनों से लगी हुई थी। इस प्रकार से दोनों ही जहाँ शराब मिलती है वहाँ पहुँच जाते हैं और शराब की बोतल पी पी कर विभिन्न प्रकार के खाना खा खा कर एक दूसरे को बातें करते हैं और गाने गाते हैं। अभी बोतल से ज़्यादा उड़ गई, घीसू ने दो सेर पूड़ियाँ मंगाई, चटनी, अचार, कलेजियाँ, शराब खाने के सामने ही दुकानें थीं। माधव लपर लपक कर दो पत्तलों में सारा सामान ले आया। पूरा डेढ़ रुपया और खर्च हो गया, सिर्फ़ थोड़े ही पैसे बच रहे। उनके लिए वह वातावरण बहुत ही अच्छा लग रहा था। हवा में नशा थी, वातावरण में सुरूर था और दोनों ही बाप बेटा मज़े ले रहे थे, चुस्कियाँ ले रहे थे। सबकी निगाहें इनकी ओर जमी हुई थी। दोनों कितने भाग के बली हैं, पूरी बोतल बीच में है। जब उनके वो शराब चढ़ जाती है तो माधव कहता है, आसमान की तरफ़ देखकर कहा, वह बैकुंठ में जाएगी दादा, वह बैकुंठ में जाएगी, रानी बनेगी। घीसू खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तैरता हुआ बोला हाँ बेटा, बैकुंठ में ही जाएगी। किसी को सताया नहीं ना उसने, किसी को दबाया भी नहीं। मरते मरते हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई। वह ना बैकुंठ में जाएगी तो कहाँ जाएगी? वो बैकुंठ में ही जाएगी।
माधव कहता है, मगर दादा, बेचारी ने ज़िंदगी में बड़ा दुख भोगा, कितना दुख झेल कर मरी है। वह आँखों पर हाथ रखकर रोने लगा, चीखें मार मार कर। घीसू ने समझाया, क्यों रोता है बेटा? खुश हो कि वह माया जाल से मुक्त हो गई, जंजाल से छूट गई, बड़ी भाग्यवान थी जो इतनी जल्दी माया मोह के बंधन तोड़ दिए और दोनों खड़े होकर गाने लगे। क्या गाने लगे? ठगनी क्यों नैना झमकावे, ठगनी क्यों नैना झमकावे, अरे ठगनी क्यों नैना झमकावे, ठगनी क्यों नैना झमकावे। पियक्कड़ों की आँखें इनकी ओर लगी हुई थीं और दो, ये दोनों अपने दिल में मस्त गाते जाते थे। फिर दोनों नाच नाचने लगे, उछलने भी लगे, कूदे भी, गिरे भी, मटके भी, भाव भी बनाए, अभिनय भी किए और आखिरी आखिर नशे में मदमस्त होकर वहीं गिर पड़े और वहाँ बुधिया की लाश पड़ी हुई, वहाँ मोहल्ले के लोग बैठे हुए थे। माधव और घीसू चार पाँच दिन वहाँ नहीं आए। तो दोस्तों, आज हमने आपके समक्ष कफन नामक कहानी को पेश किया है। आशा है कि आपको पसंद आएगी। यदि पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।